हेलो एब्रीवान साशिकाल सारे आनू थोड़ा बहुत-बहुत स्वागत आज दी क्लास आज आपा करन जा रहे हैं सेवन्थ क्लास पंजाब स्कूल एड्यकेशन बोर्टी मैच दी किताब ओधर चौथा चाप्टर सिंपल एक्वेशन्स ते आज आपा डिस्किस करांगे एक राइट हैंड साइट दे जिवें आपा सबजी लेंड जाने हैं तो सबजी वाला तकडी दे दोनों पास से ब्राबर करन दी कोशिश कर दाना कि तो कुछ कटांगे है कि ते कुछ बदानदा है आपा ओही एठे करना है ते मानलो सानु एक्वेशन दिती हुई है एक्स प्ल प्लस फोर इस इक्वल टू सिक्स चीके एवली साइट साड़ी केड़ी है यह लेफ्ट हैंड साइट ते एवली साइट साड़ी है यह राइट हैंड साइट इन्हों सॉल्फ करन दे लेई लेफ्ट हैंड साइट ते राइट हैंड साइड नों बराबर करन दे लेए आपा क 0 हो जुगा क्योंकि plus 4 ते minus 4 0 हुन दै ते मैं कर दिया जिए मैं एथे minus 4 कीता है एथे भी मैंनो minus 4 करना पहुगा बराबर रखन देली है न जिनने एथों कटाया मानलो 4 आम एथों कटाया ता 4 आम एथों यह बराबर हो जे तो यह बन गया x plus 4 minus 4 यह आ गया x plus 0x है न राइट हेंड साइड ते मैं कीता 6 ही गा एथे भी minus करना पहना है चार 6 दे बिच्छों 4 गए 2 यानी x दी बैल्यू आगई साड़े कोल 2 ओ देखो x दी बैल्यू दो आगई यानी दोनों साइड बैलन्स हो गया जि मैं अथे x दी बैल्यू दो पाननी है 2 प्लस 4 ओ आज अंदर साड़े कोल 6 यानी equation बिलकुल ठीक है गी ते एक अल याद दोनों पास से उड़ों multiply कर देना है जे multiply दिए डिवाइड कर देना है जे minus दिए ता plus कर देना है दोनों पास से होना आपा जिवे जिवे solve करांगे उवे उवे उवेद होनों एस काल दी समझ आंदी रहेगी भी कि मैं equations नो balance करना है जिवे अथे है गया 6x-4 is equal to 22 6x-4 is equal to 22 आही equation है किये हुँझे मैं LHS लिख दी है दर ले पास से 6x-4 minus 4 नो खतम करना है यानि एदे विच दोनों साइड करना है सब तो पहला आपा plus 4 6x-4 plus 4 6x-0 हो गया है ना दुझे पास से 22 एथे 4 आड किता सी 22 प्लस 4 नो आड किता एथे आगया 26 नो ये बन गया 6x is equal to 26 एथे तक सारे नो समझ आ गया हुझे मैं नो पता है 6 एथे multiply हो रहे x देना यानि हुझे दोनों पास से आपानों की करना पढ़ना है channel divide करना है ये हो गया 6 x divided by 6 is equal to 26 divided by 6 6106 6106 x is equal to 26 by 6 एदी cutting कर दांगे ये आगया साथे को 2 3s are 6 2 13s are 26 13 by 3 एक होर equation try करके देखने हैं मान लो साथे को जित्ता हुए है 2x plus 6 is equal to 12 एथे plus 6 है गया प्रले आपा लिखने हैं subtract करना है 6 from both sides जोना side तो माइनस करना है ये हो गया 2x plus 6 minus 6 is equal to 12 minus 6 2x ए हो गया plus 0 क्यूंकि cancel हो गया 12 गे विच्छ 6 गया 6 ए आगया 2x is equal to 6 हुन एथे 2 multiply हो रहे x देना ते आपा लिखांगे divide by 2 दोनों side ते divide कर देने a2x by 2 6 by 2 दो देना दो ओड़ गया 2 1s are 2 2 3s are 6 x दी value आगी जी साथे कुल 3 जे a value तुसी अथे put करोगे न बराबबर आजूगा 12 ने दिखांगा 2 multiplied by 3 plus 6 2 3s are 6 plus 6 a आगया 12 a वाली side भी 12 a वाली भी उन सारे नों समझ आगया चलो हुन आप आगे चाल देना एक होट राय कर देना P by 4 is equal to 5 उन मैं नों पाता है एक 4 अथे divide दा है आपा दोनों साइड ते की कर दांगे multiply by 4 P by 4 multiplied by 4 5 multiplied by 4 4 नाल 4 गया P is equal to 20 एक एन ना सौक है एथे पाके दिखामा 20 बटा 4 पांच आंदा है कि नहीं आंदा दूजी साइड भी पांच इसीगा उन आपा चल देना exercise 4.2 solve करन दी कोशिश करते हैं भी थोड़े तो solve हुंदी है या नहीं हुंदी write the first step that you will see to separate the variable and then solve the equation भी पहला कदम जड़ा है तुसी की लोंगे ओ लिखना है तुसी ते ओ तो बाद variable जड़ा है गए variable कहांदा मतलब a जड़ा है गए a दी बैल्यू की आएगी यह तह बहुत ही सौक है पहला पार्ट x plus 1 is equal to 0 तो नहीं है थे x नो कला करन दे लई मैंनो subtract करना पहना है 1 from both sides x plus 1 सी minus 1 करता 0 minus 1 यह दोनों cancel हो गए यह मनला plus 1 minus 1 0 होंदा है x नी value आगी minus 1 है ना ओवे ही second part x minus 1 is equal to 5 पहला कदम की लाओंगे यह minus ने बिछ है क्या है दोनों side add कर दीए add 1 on both sides इक add करना है x minus 1 plus 1 is equal to 5 plus 1 minus 1 plus 1 0 हो गया लिखन जी लोड नहीं है 5 plus 1 हो गया जी 6 ओवे ही तीज़ा part x plus 6 is equal to 2 असी की करना है subtract 6 from both sides 6 कटाना है plus 6 minus 6 to minus 6 ए हो गया x plus 0 एत्थे आएगा minus 4 बट देराल minus 10 है ना x is equal to minus 4 चौथा part y plus 4 is equal to 4 एत्थे प्लास दा है ना 4 दुन्हों साइट की करना पहेगा subtract 4 from both sides दुन्हा साइट तो 4 कटा दो y plus 4 minus 4 is equal to एत्थो भी 4 minus 4 हो गया a हो गया y plus 4 minus 4 हो गया 0 is equal to plus 4 minus 4 0 यानि y दी था ते तुसी जे 0 पाउंड ये था एक्वेशन बराबर हो जोगी हाँ बराबर हो जोगी होगे ही 5th part y minus 3 is equal to 3 उन एक comment section दे विच तुसी मेनूं दासने भी एता आंसर की आएगा तुसी की करोगे इनूं सॉल्व करने लिए ते य रिवेल्यू की आएगी ए तुसी मेनूं नीचे comment section दे विच सॉल्व करके दासने जो दसेगा ओधा नाम लेया जाएगा अगली वीडियो दे लिच अगला है write the first step that you will use to separate the variable and then solve the equation ओही पहले वाला काम है ओही दासने भी की करांगे आप आए दे विच पहला पार्ट 3x is equal to 50 देखो एथे x दे नाल 3 की हो रहे है multiply ए तो उल्टा की होएगा multiplication दा division होजेगा divide 3 on both sides दोना sides से तिननाल divide कार देना 3x बटा 3 is equal to 15 बटा 3 यह तिननाल तिन गया 3 1 0 3 3 5 0 15 x दी वैली वागी जी 5 मतलब इस first step लिखना जरूरी है दुझा पी बाइ 7 is equal to 4 उन्हें थे 7 divisions आए दोनों sides से की करांगे multiply multiplying both sides by 7 p by 7 multiplied by 7 4 multiplied by 7 7 नल 7 गया p is equal to 7 4s are 20 है simple हो गया हुँ solve करना आ गया चलो तीज़ा try कर दिया है 8 y is equal to 36 है थे multiplied है खुंता थो अनुपता ही है dividing both sides by 8 यह हो गया 8 y बटा 8 is equal to 36 बटा 8 8 नल 8 गया एथे जे cutting कर दें आते यह आएगा 2 4s are 8 2 multiplied by 18 is equal to 36 एथे 4 एथे आगे 18 एफ फिर y is equal to 18 बटा 4 एफ फिर cutting हो जेगी क्यों क्योंकि 2 2s are 4 2 9s are 18 a आगया 2 एथे आगया 9 by the value आगी 9 बटा 2 उबे ही अगला part कर दें एदा try चौथा 20x is equal to minus 10 एथे multiplied है dividing both sides by 20 simple है 20x बटा 20 is equal to minus 10 by 20 0 नल 0 गया 20 नल 20 गया x दी value आगी यह minus 1 by 2 अगे third question तीजा सवाल है give the steps you will use to separate the variable and then solve the equation केड़े केड़े steps लबांगे मतलब हर step लिखना है पहला है 5x plus 7 is equal to 17 अब तो पहला यह नूँ खटाना है आप लिखांगे subtracting 7 from both sides दो नो sides तो 7 हटा दो 5x plus 7 minus 7 is equal to 17 minus 7 यह नूँ solve कर लो देखो जो x तो बिना है ना उही solve हून गया थे आपस से बिच 5x यह नूँ plus 7 minus 7 देखो 0 हून दो 0 लिखनदी लोड नहीं है 17 विच्चो 7 गये 10 हून dividing both sides by 5 यह थे multiply दा यह आ गया 5x बटा 5 is equal to 10 बटा 5 यह दिना ले गया 5105 5 to the 10 x is equal to 2 आगया जी आंसर उवे ही दुज्जा पार्ट 20x बटा 3 is equal to 40 यह थे 3 की देखो डिवाइड देखो सब तो पहला था n उड़ा देखो आपकी करना है multiply multiplying both sides by 3 यह हो गया 20x बटा 3 multiplied by 3 40 multiplied by 3 तिन नाल तिन गया 20x is equal to यहनू multiply किता 120 आजेगा खुन यह थे 20 multiplied है आपका divide करांगे dividing both sides by 20 20x बटा 20 is equal to 1 20 बटा 20 20 नाल 20 गया 0 नाल 0 गया 2 1s are 2 2 6s are 12 x दी value आगी जी 6 जे properly solve करोंगे ताह भी यही value आगी आगे चाल देखो देखो तीजह पार्ट 3p minus 2 is equal to 46 पहला दोनों हटाने ओधरी दोनों साइड करना पोगा 2 आड़िंग 2 to both sides 3p minus 2 plus 2 is equal to 46 plus 2 minus 2 plus 2 0 हो जानता है लिखन दी लोडनी है 46 से बिछ 2 आड़ कीता यह हो गया जी 48 फिर dividing both sides by 3 तिन नाल डवाइड करना है 3p बटा तेन is equal to 48 बटा तिन नाल तेन उड़ गया की 48 तिन दे कुई solve करना है equation सिंपल है होंता सानू solve करना ही आगी क्या मैं करना है question number 4 पहला part 10x plus 10 is equal to 100 देखो मैं अथे पहला step नहीं लिख रही पर मैं करके दखा रही है तुसी मैंनो comment section दे है कि यह थे पहला तुसी की लिखोगे मैं करके दिखा रही है मैं की कार रही है खुल में दुज्जा step लिख रही है थे 10x multiplied है 10x plus 10 is equal to 90 plus 10 10 नाल 10 उड़ गया 0 नाल 0 उड़ गया x दी वैल्यू 9 आगी ए वाला तुसी मैंनो दासना है मैं हुन पहला जड़ा step है और छाट दमांगी fourth question which तुसी मैंनो दासना है की आएगा दुज्जा सवाल minus p plus 3 is equal to 5 पहली गाल तर देखो minus उड़ान दे लेगे थे मैंनो एक और minus null multiply करना पहना है क्योंकि minus minus multiply होंदे answer plus दे बिच आजाना है थोड़ा complicated है ते मैं की कर दिया है वैसे था मैं दोनों पास से 3 null multiply करना थी पर उनमें minus 3 null करांगी तांकि minus minus आपस दे बिच उड़ा ते मैं लिखती है multiply both sides by minus 3 करके दिखानी है ठीक है minus minus की हो गया plus तिन नाल तेन रूड़ गया यह आगया P कर दा माइनस माइनस यह आपस multiply करते हों प्लास हो जाना है पर एथे माइनस आओगा क्योंकि यह plus minus की है गया minus answer आगया जी minus 50 हुद एदा तीज़ा पार्ट हो दा first step तुसी मैंनों दसोगे मैं की लिखा तुसी अथे मैंनों comment section दे विच दासने भी एदा एस question दा तुसी एस part दा ए लिखोगे भी तुसी की कार्यों दोनों साइटे में करके दखानी है ए हो गया 0 3x is equal to minus 12 होन क्योंकि multiply दा है तो मैं divide कर दांगी तिन नाल तिन नाल तिन उड़ गया 3 1s are 3, 3 4s are 12 but x is equal to minus 4 आएगा क्योंकि नाल minus चाल रहा है चुछा पार्ट 2q minus 6 is equal to 0 ए ठीक है जो मैं लिख रही है एड करने च्छे दोनों पासे इधा 0 बन जूगा दोनल्ड वाइड कीता दोनल्ड दोल गया 2 1s are 2, 2 3s are 6 q दी value आगी जी 3 पंजवां पार्ट 3p is equal to 0 ठीक है दोनों साइध तिन नाल डवाइड करदा तिन नाल तिन गया थे 0 नाल की से नंबर नूड डवाइड करदे या था 0 ही अंसर आथे ओवें 6 एथे multiply दाय तिन तिन नाल तिन नूड गया 3 बंदा 3 3 3 3 0 9s the value आगी जी माइनस दे उन्ता मैं उमीद कार दिया था उन्हों एक्सराइस समझा आगी होएगी अगली क्लास दे बिच आपा होड नमा तरिक्का सिखांगे इस equation हो solve करणदा जे थो नो वीडियो वदिया लगी ता comment section दे बिच अपने answer ज़रूर दसे हो ति like, share, comment ज़रूर करें आपा फेर मिलांगे till then take care bye bye